Hello and welcome to the third topic of daily scan. इस टॉपिक में अपन बात करेंगे, फिर से अपन देखेंगे कोविड जैसे कुछ बीमारी राइज हो रही है चाइना में और इसके सिम्टम्स बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कोविड में हुए थे, जहां पर रेस्पिरेटरी इन्फ्लेमेशन हो रहा है, cough, cold and other problems, pneumonia जैसे प्रॉब्लम्स देखे जा रहे हैं। पर्टिकुलरली ये राइस बच्चों में देखा जा रहा है। इनफैक्ट ऐसे कुछ पिक्चर्स आए हैं जहां पर बच्चों के वार्ड पूरी तरीके से भरे हुए हैं और पेरेंट्स घंटों लाइन पे लगे हुए हैं बच्चों को दिखाने के लिए। तो इस सिचुएशन को अपन एसेस करेंगे कि क्या कोविड जैसी सिचुएशन है और क्या कंट्रीज को थ्रेटन फील करना चाहिए या अभी कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है। तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि बिल्कुल जैसे 2020 के शुरुआती दौर पर हुआ था वैसा ही सिचुएशन फिर से देखा जा रहा है। रेस्पिरेटरी इलनेस बढ़ रही है, इस बार बच्चों में ज़्यादा बढ़ रही है। अब डाउट ये हो रहा है क्या ये कोविड है या तो जो लोकल जो विंटर में फ्लू होता है वो है या कोई और एलिमेंट है, ये डाउट किया जा रहा है। अब इसके सिम्टम्स वही हैं जो अपन कोविड में एनकाउंटर किए थे, सारे कट टू कट वही हैं, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। बहुत लिमिटेड केस में ही हॉस्पिटलाइजेशन किया जा रहा है। अब डब्ल्यू एच ओ ने कुछ प्लान रिकमेंड किया है कि क्या करना चाहिए particularly with respect to China. तो सबसे पहले तो डब्ल्यू एच ओ ने बोला है कि आप सर्वेलेंस को लगातार बढ़ाए रहो, क्या कोई नया वेरिएंट तो नहीं है या नॉर्मल ही फ्लू है या कोविड है, ये फिर से सर्ज हो रहा है। तो इस वजह से सर्जिकल, अब सर्वेलेंस बढ़ाए रहो। सर्वेलेंस में होता है एक उनके कंटिन्यूसली पूरा जेनेटिक मेकअप ऑफ वायरस को आइडेंटिफाई करते रहो एंड किस एक्सटेंट तक ये फैल रहा है दोनों को आइडेंटिफाई करते रहो। सेकेंड, हेल्थ सिस्टम की कैपेसिटी को बढ़ाया जाओ। इन केस यदि केसेस बढ़ते हैं, हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ता है, तो इस चीज को चाइना को पहले से ही तैयार रखना चाहिए। That is the idea. Third, testing को लगातार बढ़ाने रहना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि ये कम्युनिकेबल डिसीज है। कम्युनिकेबल डिसीज में एक जो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है इनकी कम्युनिकेबिलिटी। तो जो एक फैक्टर था आर नॉट, जो अपन लगातार कोविड के समय पढ़ रहे थे कि एक अफेक्टेड पर्सन कितने और इम्पैक्ट करता है, कितने और अदर पर्सन्स को फैलाता है, that is the R naught factor. तो यदि अपन टेस्टिंग करते रहें तो हमें आर नॉट फैक्टर पता चल जाएगा और हम उस हिसाब से फ्यूचर स्ट्रैटेजीज को प्लान कर सकते हैं with respect to, this is particularly with respect to China. और क्या कोई क्लिनिकली डिफरेंट वेरिएंट तो नहीं है, ये भी हमें पता चल जाएगा। अब इंडियन गवर्नमेंट ने अभी एक चीज, अ, डिक्लेयर करी है कि अभी इंडिया को इससे कोई भी खतरा नहीं है।
हम इस सिचुएशन को लगातार मॉनिटर कर रहे हैं and it is under control. Even the Chinese government has denied कि कोई भी अनयूजुअल मूवमेंट नहीं है। इनफैक्ट हर समय जस्ट विंटर के पहले एक फ्लू सीजन होता है जो हर टेम्परेट कंट्रीज में होता है और ये उसी का एक्सटेंशन है। उसी को लोग ड्यू टू द ओवर जो सेंसिटिव हो गए हैं कोविड के बाद, उसी का ये एक्सटेंशन है, ऐसा चाइनीज गवर्नमेंट का क्लेम है। हालाँकि एक बार डब्ल्यू एच ओ ने गलती कर चुकी है, तो डब्ल्यू एच ओ ने कॉशनरी नोट में अभी से सारे डेटा चाइना से मांगने लगे हैं, जिसमें epidemiologic data, clinical data, lab data, क्या लैब में किसी भी जेनेटिक, आ, मेकअप का वायरस का आइडेंटिफाई किया जा गया है, उस डेटा को शेयर करना, एपिडेमियोलॉजिक कितनी तेजी से फैल रहा है, और even for the existing diseases जैसे कि सांस हो गई या कोविड हो गई या जो फ्लू है, उनकी रेट ऑफ स्प्रेड कितनी है, क्या इनमें कोई अनयूजुअल स्प्रेड तो नहीं है, ये भी डब्ल्यू एच ओ मांगा है। हो सकता है इनमें भी कोई वायरस में म्यूटेशन हो, कोई चेंजेस हो, या तो ऑल टुगेदर कोई नई बीमारी या नया वायरस इमर्ज करके आया हो। इन सब चीजों के डेटा को डब्ल्यू एच ओ ने पहले ही मांगा है ताकि रिपीट ऑफ द प्रीवियस गलती जो कोविड के समय हुई ऐसी गलती ना हो। अब डब्ल्यू एच ओ ने साथ ही सजेस्ट भी किया है कि चाइनीज लोगों को क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए। तो ये वही सारे प्रिकॉशंस हैं जो कोरोना वायरस में हम सब लेते आए थे। मास्क पहनना, सैनिटाइजर यूज करना, अननेसेसरी ट्रैवल नहीं करना, भीड़ भाड़ वाले इलाकों को अवॉइड करना, और ये सारे के सारे प्रिकॉशंस हम दो साल बहुत अच्छे से फॉलो किए हैं तो जानते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात एज एन इंडियन या एज अ ग्लोबल सिटीजन हमें एक बात सबसे पहले आती है, क्या हमें डरने की जरूरत है? कहीं ऐसा तो नहीं ये निमोनिया जो अभी बोल रहे हैं ये फिर से एपिडेमिक या पैंडेमिक में कन्वर्ट हो जाए। This is the biggest fear. हम ऐसे न्यूज पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में आती है, क्योंकि अभी तक कोरोना वायरस कैसे ओरिजिनेट हुआ, किन, आ, एनिमल से स्प्रेड हुआ या लैब लीक है, ये अभी तक हम नहीं, आ, समझ पाए हैं, साइंटिस्ट नहीं समझ पाए हैं, उस डेटा को अभी तक अनकवर नहीं किया जा पाया है। तो ऐसी सिचुएशन में द बिगेस्ट क्वेश्चन जो हमारे दिमाग में आता है कि क्या हमें डरने की जरूरत है। तो डरने की जरूरत है इसीलिए क्योंकि ऐसा पहले भी हुआ था 2020 में कोविड के केस में, उसके पहले 15 साल पहले सांस जो बीमारी फैली थी, ये भी सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये भी ऐसे ही बीमारी थी, 2003 में फैली थी। दोनों ही केस में चाइनीज गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि कोई भी डरने की बात नहीं है, सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, कोई भी अननेसेसरी सर्ज नहीं है। ऐसा ही कुछ चाइनीज गवर्नमेंट इस बार भी बोल रही है। इनफैक्ट जो नेशनल हेल्थ कमीशन है, जो डेटा रिलीज करता है चाइना का डिसीज पर, उसने अभी इस पर कोई भी रेलेवेंट डेटा को रिलीज नहीं किया है। इसीलिए जो लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से, ये सबसे ज्यादा डराने वाली बात है जो पहले की तरह इंडिकेट करती है। हालांकि इसके बाद भी scientist from all over the world are of the opinion कि अभी सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और अभी हमें डरने की कोई खास जरूरत नहीं है। ऐसा इनका इसलिए मानना है क्योंकि सबसे पहली बात, यदि अनडायग्नोस्ड निमोनिया केसेस हुए, हो सकता है कि आ, उनका सर्वेलेंस तरीके से नहीं किया जा रहा है, उनकी जो टेस्टिंग है वो प्रॉपर नहीं की जा रही है, नंबर वन। और कहीं पर भी यदि कोई अनडायग्नोस्ड नया केस आ रहा है, इसका मतलब कतई ये नहीं होता है कि ये न्यू पैथोजन की वजह से ही कॉज हुआ है, न्यू वायरस की वजह से ही कॉज हुआ है। मतलब कि हो सकता है ये निमोनिया बढ़ रहा है, लेकिन एग्जिस्टिंग वेरिएंट जिसका हमारे पास इलाज है उसी की वजह से बढ़ रहा है। तो till we have the data we need not be worried about that, number one point. Second, इस समय जैसे अपन ने बात किया है फ्लू सीजन चल रहा है, तो इस सीजन में निमोनिया होना बहुत कॉमन बात है और बच्चों को निमोनिया होना तो और कॉमन बात है। हर साल यदि आप देखेंगे तो इसी समय अक्टूबर से नवंबर के मंथ पर एक सर्ज ऑफ केसेस रहता है जो दिसंबर से घटते जाता है एंड इवेंचुअली दिसंबर के बाद बहुत ज्यादा घट जाता है। सो अक्टूबर से दिसंबर में हर समय पीक आती ही आती है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस की, just before onslaught of winter. Third point है, अब हुआ क्या है, साइंटिस्ट ऐसा भी मान रहे हैं कि बहुत लोगों को इन्फेक्ट हुए हैं कोरोना वायरस से। कोरोना वायरस से इन्फेक्ट होने की वजह से जो उनकी इम्यूनिटी है वो कम हो गई है। इस वजह से, इस इम्यूनिटी कम होने की वजह से they have become susceptible to flu. जिस फ्लू से वो पहले काफी इम्यून थे, लोग मिलते रहते थे, अब मिलना कम हो गया पिछले एक साल से, दो साल से। China में कंप्लीट लॉकडाउन था तो लोगों का मिलना भी कम हो गया और ससेप्टिबिलिटी बढ़ गई क्योंकि इम्यूनिटी कम हुई है। दोनों के दोनों फैक्टर्स की वजह से माना जा रहा है कि शायद केसेस बढ़ जाएं, ये भी एक केस हो सकता है क्योंकि बहुत तरफ लॉकडाउन खुलने के बाद केसेस बढ़े हैं, ये अपन ने कोरोना वायरस के पैंडमिक के दो सालों में क्लियरली देखा है। एक और फैक्टर ये हो सकता है कि कोविड के बाद से पूरी की पूरी दुनिया, इवन China, पहले से ज्यादा अपने सर्वेलेंस नेटवर्क को बढ़ा दिया है। इंडिया ने भी इंटीग्रेटेड डिसीज सर्वेलेंस नेटवर्क या प्रोग्राम की स्टार्ट की है, इसको WHO की मदद से और ज्यादा स्ट्रेंथन कर रहा है, 22 डिसीजेस को मॉनिटर कर रहा है। तो हर कंट्री अपना सर्वेलेंस नेटवर्क बढ़ाई है। तो ऐसा हो सकता है कि इसी सर्वेलेंस आउट नेटवर्क की स्ट्रेंथनिंग की वजह से एक पैनिक क्रिएट हो गया है, क्योंकि लोग ज़्यादा अवेयर हो गए हैं, लोग ज़्यादा सेंसिटिव और डर चुके हैं जो हैवॉक कोविड ने मचाया था उसके बाद। इसके बाद एक फिनोमिना आता है, इन्फेक्शन इन अडल्ट अभी तक नहीं देखा गया है। यदि कोई भी नया वायरस या बैक्टीरिया होता तो वो सिर्फ बच्चों को इंपैक्ट करे, इसकी लाइकलीहुड पॉसिबिलिटी बहुत कम है। तो बिकॉज ये अडल्ट्स को नहीं कर रहा है अभी इंपैक्ट, मतलब कि the probability of new strain responsible for this pneumonia like, uh, respiratory inflammation, अभी उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। और यदि अपन देखें तो जैसे मैंने अभी बताया, लॉकडाउन, कंप्लीट लॉकडाउन के खुलने के बाद ये चाइना की पहली विंटर है। विंटर सीजन में फ्लू बढ़ता है और इसी समय एक फिनोमिना देखा जाता है जो कोविड के समय देखा गया, that is a lockdown exit. Lockdown exit होता क्या है? जब लॉकडाउन अचानक से खुलता है, उस वजह से, उस फिनोमिना की वजह से जो इम्यूनिटी हमें नॉर्मली इन्फेक्शन से हो जाती है, बिकॉज हम थोड़ी मात्रा में लगातार कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म से एक्सपोज रहते हैं जब लोगों से मिलते जाते हैं। जब एक लंबे समय तक आप अपने साथ अपने ही एक रूम में रहो, घर पे रहो, तो वो इम्यूनिटी हमारी कम हो जाती है। तो जैसे ही लॉकडाउन खुलता है, लोगों का लोगों से मिलने का इंटरेक्शन बढ़ता है, तो इस वजह से लॉकडाउन एग्जिट में हमेशा cases of, uh, flu and other communicable diseases बढ़ता है। दैट इज वेरी रेलेवेंट। इसी से रिलेटेड एक फिनोमिना है, that is known as triple demic surge. अब ये ट्रिपल डेमिक सर्ज क्या है, इसके बारे में अपन पढ़ते हैं। ये कोविड के समय, अ, एक्सपीरियंस किया गया था यूके में, कनाडा में। क्या है ये? उस समय जो एक्सपीरियंस हुआ था उसका नाम दिया गया था ट्विन डेमिक। ट्विन मतलब कि दो, एंड पैंडमिक से निकलकर आया डेमिक, मतलब कि जब दो बीमारी एक ही पर्सन को साथ पे हो जाए, दैट इज ट्विन डेमिक। दो बीमारी उस समय थी Covid and the second was flu. जब कोविड और फ्लू, फ्लू के सीजन में जब यूके और कनाडा में विंटर के थोड़ा पहले जब लॉकडाउन खुला तो दोनों का एकदम से सर्ज हो गया। ये यूके में बहुत प्रोमिनेंटली देखा गया था, जब अचानक से विंटर के ऑनस्लॉट में कोविड केसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए। तो रिसर्चर्स ने पाया था फ्लू और कोविड दोनों एक ही पर्सन को होना बहुत कॉमन बात थी। इस, आ, को बोला जाना था ट्विन डेमिक। अभी रिसर्चर्स मान रहे हैं कि हो सकता है ट्रिपल डेमिक फिनोमिना की वजह से सर्ज आया हो। ट्रिपल डेमिक में तीन डिसीजेस रहेंगी। तीन डिसीजेस जो हो सकती हैं साइंटिस्ट रिसर्चर्स मान रहे हैं, वो है कोविड, सेकंड है flu and third is pneumonia.
ये मान रहे हैं। यदि ये तीनों का एक साथ इंपैक्ट हुआ तो जर ऑब्वियस सी बात है सर्ज अचानक से बढ़ जाएगा। तीनों के इंपैक्ट से हो सकता है जो कंसिक्वेंस हो हॉस्पिटलाइजेशन या फैटिलिटी वो भी बढ़ जाएगा। इस वजह से ये भी माना जा रहा है कि ट्रिपल डेमिक फिनोमिना की वजह से हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ा होगा। तो इन सारी वजह से रिसर्चर्स बोल रहे हैं, डब्ल्यू एच ओ बोल रहे हैं कि अभी कोई भी बहुत ज्यादा गंभीरता का सब्जेक्ट ये नहीं है। हालांकि as an Indian government, Indian government को पहले से ही सतर्क बनाए रखना चाहिए, अपने सर्वेलेंस नेटवर्क को बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि एक बार कोविड की वजह से जो डिस्ट्रक्शन हुआ है वो हम सब ने भोगा है। तो पहले से टेस्टिंग नेटवर्क, सर्वेलेंस नेटवर्क और अपनी हॉस्पिटल कैपेसिटी में वर्क करने में कोई भी खतरा नहीं है। That is how we can be prepared from the pandemic and in general pandemic और any disease in general. And in general यदि कहीं पर भी सर्ज होता है तो जो कोविड के प्रोटोकॉल्स अपन ने फॉलो किए थे उसे प्रिवेंशनरी तौर पर फॉलो करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। That's all for this topic. Thank you.